नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bankers hub यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज की क्लास, सिलोजिज्म के कुछ बेसिक्स देखेंगे और साथ ही साथ हम बनाएंगे कुछ बहुत सारे पजल्स, बहुत सारे नहीं मतलब कुछ पजल्स। तो पजल्स और सिलोजिज्म दोनों की क्लास है, ऐसा मत सोचिएगा कि सिर्फ सिलोजिज्म होगा, सिर्फ सिलोजिज्म करने से बोर हो जाओगे आप लोग भी और मैं सबसे ज्यादा। तो स्टार्ट करते हैं। आइकॉनिक और प्लस का Subscription अगर आप लेना चाहते हैं दोस्तों तो आप ले सकते हैं। थर्टी फर्स्ट को आपके प्राइजेस जो हैं प्लस के और आइकॉनिक के बढ़ने वाले हैं, प्राइस हाइक होने वाला है, तो आप अभी ए एल वन जीरो ये कोड इस्तेमाल करके आइकॉनिक या प्लस का Subscription ले सकते हैं। इसमें आपको सारे के सारे कोर्सेस मिल जाएंगे मेरे और बाकी सारे टीचर्स के जो भी Unacademy पर पढ़ाते हैं बैंक एग्जाम्स के लिए। तो पहले पजल से शुरुआत करते हैं, अभी बहुत ही कम लोग हैं क्योंकि तो चार से पांच मिनट का समय है। पजल से शुरुआत करेंगे, फिर जैसे जैसे लोग जुड़ने लगेंगे उसके बाद फिर मैं सिलोजिज्म के बेसिक से स्टार्ट करूंगा। <clears throat> तबीयत ठीक है, खांसी है थोड़ी, खांसी की वजह से क्लास नहीं ले पा रहा था मैं, अभी थोड़ा ठीक लग रहा है तो थोड़ी सी ही, थोड़ी देर की ही लूंगा, ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं होगी। बनाइए इस पजल को जल्दी से, चार पांच मिनट का समय है, उसके बाद फिर मैं स्टार्ट करूंगा।
सॉल्व हो जाए तो डन का मैसेज लिख दीजिएगा दोस्तों। दो चार लोगों के डन दिख तो रहे हैं और दो मिनट और वेट करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे लोग अभी जुड़े हैं।
चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, उम्मीद करता हूँ सॉल्व हो गया होगा। There are eight friends live in an eight storey building. Name of the friends are फलाना ढिमका। Each friend lives on different floor. Ground floor is numbered as 1, second is 2 and so on. Similarly top is 8. They work in 8 different company. अलग अलग कंपनी में ये लोग काम करते हैं, but not in the same order. आठ फ्लोर की बिल्डिंग है, आठ सात छः पाँच चार तीन दो एक। दोस्तों आवाज आ रही है ना? मैं ज़्यादा जोर से नहीं चिल्ला पाऊंगा, गला खराब है, ज़्यादा जोर से मैं नहीं बोल पाऊंगा।
अब क्या बोल रहा है? Four friends live between Ashish and Sheetal. Ashish और शीतल के बीच में टोटल चार फ्रेंड्स बैठते हैं, रहते हैं। Sheetal does not live on the ground floor. Sheetal जो है वो ग्राउंड फ्लोर पर नहीं है। Smita works in Jeep and lives immediately below Sheetal. Smita जो है ये शीतल के जस्ट नीचे है और स्मिता जीप में काम करती है। आगे आपको बोल रहा है two person live between Smita and the one who works in Reliance. दो लोग रहते हैं स्मिता और जो रिलायंस में काम करता है उसके बीच में। Two person live between Raju and Ashish. Raju और आशीष के बीच में दो लोग हैं। आगे आपको बोल रहा है three person live between Raju and the one who works in Bajaj. Raju और बजाज के बीच में तीन लोग रहते हैं। Madhu works in SBI and lives on four floors above of Aman. Madhu जो है वो एसबीआई में काम करती है और ये चार फ्लोर ऊपर है किससे? अमन से। एक दो तीन अमन, चार फ्लोर ऊपर मतलब बीच में तीन का गैप आएगा। आगे बोल रहा है Neeraj does not work in Bajaj. Neeraj जो है बजाज में काम नहीं करता, बजाज में नीरज काम नहीं करता, यहां पर क्रॉस कर देंगे। The one who work in Adidas live immediately above the one who work in Coca Cola. तो कोका कोला के जस्ट ऊपर में कौन काम करता है? जो the one who works in Adidas live immediately above the one who works in Coca Cola. Adidas वाला इसके जस्ट ऊपर है। इसके अलावा the one who works in Adidas live immediately above the one who works in Coca Cola. Sheetal does not work in Haier. Sheetal जो है वो हायर में काम नहीं करती। आगे आपको क्या बोल रहा है? Rakhi does not live on top floor. Rakhi जो है वो टॉप फ्लोर पर नहीं है। अब दोस्तों यहां पर कौन सी कंडीशन से स्टार्ट कर सकते हैं देखते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इससे हम स्टार्ट कर सकते हैं बजाज और ए वाले से, आठ हो जाएंगे। इसको देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इधर तो हो नहीं सकता, ए से दो छोड़कर आर हो जाएगा यहाँ पर।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ठीक है। इसको ए को दोस्तों अगर मैं टॉप पे रखता हूं, ध्यान से सुनिएगा, अगर ए को मैं टॉप पे रखता हूं तो क्या हो जाएगा, दो छोड़कर आर है, दो छोड़कर आर हो गया यहां पर। आर से एक छोड़कर एस है तो आर से एक छोड़कर यहां पर एस, एस के जस्ट नीचे स्मिता, यहां पर हो गई स्मिता। ठीक है, अब ये देखो आर से तीन छोड़कर बजाज वाला है तो आर से तीन छोड़कर ये हो गया बजाज। स्मिता जीप में काम करती है, ये हो गया जीप। स्मिता से जो दो छोड़कर रिलायंस है तो स्मिता से दो छोड़कर ये हो गया रिलायंस। अब आपको पता है एम से तीन छोड़कर अमन होना चाहिए, तो एम से तीन छोड़कर अमन तो हो नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है। एम से तीन छोड़कर अमन हो नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है। एम से तीन छोड़कर अमन नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है, मतलब कंडीशन गलत हो रही है हमारी। अगर कंडीशन गलत हो रही है इसका मतलब क्या है दोस्तों, हमने ये कंडीशन को गलत जगह पे नोट किया है। गलत जगह पे नोट किया है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको चेंज करना पड़ेगा। चेंज कैसे करेंगे अब, क्या हम ए को सेकंड पोजीशन पे ले सकते थे, हाँ या ना, जल्दी बताइए। इस पजल के बाद सिलोजिज्म होगा ना। ब्लॉग अपलोड हुआ है, कौन सा? मेरा, मैं भी देखूंगा पर क्लास के बाद। तो यहां पर देखिए दोस्तों, इसको ए को हम सेकंड पोजीशन पे नहीं लेंगे, पहले हम क्या करेंगे ना, इसको उल्टा कर देंगे। मैंने क्या बताया था, ए वाले से हम इस तरफ ऐसे जा रहे थे, तो अब इस तरफ ना जाके हम ए से इस तरफ जाते हैं। इस तरफ जाएंगे मतलब हम इसको क्या कर सकते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात। तो अगर मैं ए से दो छोड़कर आर, आर से एक दो तीन छोड़कर बजाज और स्मिता को ऐसे नीचे की तरफ ले रहा था, तो वो कंडीशन गलत हो रही है। यार मैंने क्या लिया था यार, इतना बात करने में भूल गया मैं। एक मिनट रुको, मुझे फिर से देखने दो। ए दो छोड़कर आर लिया था, आर से एक छोड़कर एस, उसके नीचे स्मिता, और आर से तीन छोड़कर रिलायंस लिया था। हाँ ठीक है, ये कंडीशन में लिया था। अब इसको उल्टा कर दूंगा मैं, इसको उल्टा करूंगा तो किस तरफ से होगा दोस्तों, ध्यान से देखिए। ये देखो, ये एस वाले से स्टार्ट करते हैं। एस को मैंने यहाँ रखा, स्मिता यहाँ हो गई।
अब आपको पता है <clears throat> एस से चार छोड़कर ए है तो एस से एक, दो, तीन, चार छोड़कर ए हो गया। ए से दो छोड़कर आर है, ए से दो छोड़कर आर हो गया। आर से तीन छोड़कर बजाज है तो आर से तीन छोड़कर ये यहाँ पर बजाज हो गया। ठीक है, अब देखो एम से तीन छोड़कर अमन लेना है तो एम से एक, दो, तीन छोड़कर यहाँ पर अमन हो जाएगा। और क्या पता है स्मिता जो है वो जीप में काम करती है, स्मिता जीप में काम करती है। सॉरी गलत लिख दिया मैंने, स्मिता में होगा ये नीचे, ये जीप में काम करती है। अब क्या बचा, कोला के ऊपर एडिडास वो बाद में रखेंगे, एम जो है वो एसबीआई में है, एसबीआई रख देते हैं। तो कोला के ऊपर एडिडास सिर्फ और सिर्फ यही वाली दो जगह दिख रही है तो यहाँ रख देंगे कोला, ये हो गया एडिडास। अब क्या बचा हमारे पास, देखो बजाज में एन नहीं आएगा तो बजाज में एन नहीं आएगा तो एन यहाँ आएगा, जो भी नाम बच गया उसको यहाँ पर रख दो। इसके अलावा और क्या है, स्मिता से दो छोड़कर रिलायंस रखना था, स्मिता से दो छोड़कर रिलायंस नहीं हो पा रही, ये भी गलत है यार, क्या होगा, कुछ तो गड़बड़ हुआ है अभी भी। इसको और एक नीचे रख के देखते हैं, डॉट मेथड से करना चाहिए था, वो ज़्यादा अच्छा होता, डॉट मेथड से करते तो जल्दी हो जाता। खैर अब चालू कर चुके हैं तो और देखो कौन सी कंडीशन दिख रही है हमको। एस को रखते हैं यहाँ पर, एस के नीचे स्मिता, एस से चार छोड़कर ए, एस से एक दो तीन चार छोड़कर ए, ए से दो छोड़कर आर, आर से तीन छोड़कर बजाज, और क्या बच गया, एस के नीचे स्मिता जीप है, एम, एम नहीं आएगा, एम यहाँ पर आ जाएगा, एम एस बी आई, तीन छोड़कर अमन। उसके बाद क्या बच गया हमारे पास, आर से तीन छोड़कर बजाज हो गया है, स्मिता से दो छोड़कर रिलायंस, स्मिता से दो छोड़कर रिलायंस। और क्या बचा हमारे पास, कोला से ऊपर एडिडास, तो यही जगह है, कोला से ऊपर एडिडास। और क्या बच गया अब हमारे पास, एक नाम बचा था ना, ए से आर, स्मिता से Reliance, Smita jeep, S higher नहीं है, एम अमन हो चुका है। बजाज पे एन नहीं आएगा, बजाज पे अगर एन नहीं आएगा एन यहाँ पर आएगा, जो बच गया वो यहाँ पर आ जाएगा। और क्या बचा हमारे पास, अब दो नाम बचे, एस में हायर नहीं होना चाहिए, यहाँ पर हायर नहीं होगा तो यहाँ पर हायर हो जाएगा। अब नाम देख लेते हैं दोस्तों, तो एक नाम कौन सा बचा हुआ है, ये आर कौन सा था, राजू का था, तो यहाँ पर हो जाएगी राखी।
चेक करिए एक बार सभी का सही है। ये नाम भी बता दीजिए क्या बच गया यहाँ पर। फेसबुक। जल्दी चेक करिए दोस्तों, सबका सही है आंसर। थोड़ा एनर्जी आज लो लगेगी दोस्तों, मेरी तबीयत खराब है तो मैं पूरी एनर्जी के साथ नहीं पढ़ा पाऊंगा। चलिए चेक करते हैं दोस्तों। M S Smita, Madhu Sheetal Smita, Raju Aman Neeraj, Raju Aman Neeraj, A से जो भी था, और राखी। तो ए से कौन था भाई? ए से आशीष और राखी, ठीक है बिल्कुल सही। S B I Facebook Audi, Audi कहाँ से आ गया? एस बी आई फेसबुक की जीप है, यहाँ पर ऑडी दिया, ये गल, गलत है, जीप होगा ये। Adidas Coca Cola Reliance, Adidas Coca Cola Reliance, Haier और बजाज, हायर और बजाज, ठीक है बिल्कुल सही। चलिए तो सिलोजिज्म स्टार्ट करेंगे दोस्तों। पहले तो मैं थोड़े से बेसिक समझा देता हूँ जो नए स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। कितने लोगों को सिलोजिज्म बिल्कुल नहीं आता, एकदम जीरो पर है, एक बार जल्दी से नो लिख दीजिए। नहीं आता है इसीलिए नो लिख रहे हैं, जिनको आता है वो कुछ भी मत लिखिए, जिनको नहीं आता बिल्कुल जीरो शून्य पर है सिलोजिज्म के लिए, तो वो एक बार जल्दी से नो लिख दीजिए ताकि मैं उनके हिसाब से फिर आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। उनके हिसाब से ही मैं सिलोजिज्म बेसिक से एक्सप्लेन करूंगा आपको। चलिए काफ़ी सारे लोग हैं जो नो लिख रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम कुछ बेसिक चीज़ें सीखते हैं, जैसे कि अगर आपको बोल रहा है सम ए आर बी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा तो टेंशन मत लीजिएगा, जो बाकी लोग हैं ज़्यादा बोर नहीं करूंगा आपको, दो चार पांच मिनट में ही समझा दूंगा basic. Some A R B को हम बनाते कैसे हैं, ये ए है तो थोड़ा सा ए जो है वो बी हो जाएगा। नो ए आर बी को कैसे बनाते हैं, नो ए आर बी को हम बनाते हैं, ये ए है तो कोई भी ए जो है ये बी नहीं होगा, बीच में ऐसा क्रॉस का साइन जरूर लगाना। All A R B, all A R B, इसको कैसे बनाते हैं, ये पूरा का पूरा ए जो है ये बी हो जाएगा। Only a few A R B, only a few A R B, तो इसको बनाते हैं ए बी। ये सम वाला डायग्राम दिख रहा है, बिल्कुल ऐसे ही बनता है, लेकिन रिप्रेजेंट करते समय आपको इसमें ऐसे ऐसे करके बीच में पोर्शन कुछ बना देना है, जिगजैग बना दो, कुछ भी कर दो, ताकि आपको ये समझ में आए कि ओनली अ फ्यू मतलब सिर्फ थोड़ा सा ए जो है वो बी है। अब एक बात याद रखिएगा दोस्तों, एक ट्रिक होती है इस, इसकी मैं बहुत बार बता चुका हूं, जिनको पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता याद कर लीजिए। ओनली अ फ्यू अगर आपको कभी भी दिखता है।
तो पहला वाला दूसरे के अंदर पूरा का पूरा नहीं जा सकता, कभी भी नहीं जा सकता। अगर मैं आपसे पूछता हूं all A can be B is a possibility, all A can be B नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता, पूरा ए बी के अंदर नहीं जा सकता। लेकिन अगर मैं बोल रहा हूं कि all B can be A is a possibility, हां वो जा सकता है। तो याद रखिएगा ओनली अ फ्यू वाले केस में पहला वाला दूसरे के अंदर पूरा नहीं जा सकता, पूरा की बात कर रहा हूं ना, थोड़े मोड़े की बात नहीं कर रहा हूं, पूरा नहीं जा सकता। और वैसे ही दूसरा वाला पहले के अंदर पूरा का पूरा जा सकता है। क्यों जा सकता है, उसके लिए इसका एक और डायग्राम बनता है, उस डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। जैसे अब मैं आपको बोल रहा हूं only a few A are B, इसका मतलब क्या होता है? पहले तो दो बार आप मन में रिपीट करिए, only a few A are B मतलब सिर्फ थोड़े से ए जो हैं वही बी होंगे। तो मान लेते हैं कि भाई ए का ये पोर्शन है पूरा। अब अगर आपको बोल रहा है ओनली अ फ्यू ए मतलब थोड़े से ए बी होंगे, तो हम ऐसा भी तो बना सकते हैं ना कि ये थोड़ा सा ए का पोर्शन जो है वो बी होगा, ऐसा भी तो बना सकते थे। इसी वजह से पूरा का पूरा बी जो है वो ए के अंदर जा सकता है। जो मैंने बोला ना बाद वाला जो है वो पहले के अंदर पूरा का पूरा जा सकता है, क्योंकि ये डायग्राम भी पॉसिबल डायग्राम होता है ओनली अ फ्यू का, ठीक है। लेकिन पूरा ए कभी भी बी के अंदर नहीं जाएगा, पूरा ए कभी भी बी के अंदर नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि आपको बोला है सिर्फ थोड़ा सा ए बी है, तो उसका भी एक पॉसिबल डायग्राम बनता है। अब काफी लोग अब यहां पर कंफ्यूज होना चालू होंगे, क्योंकि ओनली अ फ्यू के तीन डायग्राम होते हैं, लेकिन ये बेसिक डायग्राम है जो आपको हमेशा ड्रॉ करना है। पर आपके दिमाग में ये डायग्राम भी होना चाहिए और दूसरा डायग्राम भी होना चाहिए। दूसरा वाला पहले के अंदर पूरा का पूरा क्यों जा सकता है? क्योंकि ये डायग्राम पॉसिबल डायग्राम है। पहला वाला दूसरे के अंदर पूरा का पूरा क्यों नहीं जा सकता है, उसका पॉसिबल डायग्राम अब मैं बना के दिखाऊंगा आपको। फिर से दो बार इसको आप अपने मन में पढ़िए, only a few A are B, सिर्फ थोड़ा सा ए जो है वही बी है। इसका मतलब ए का थोड़ा सा पोर्शन ऐसा था जो बी नहीं होगा, ये भी तो बोल सकते हो। या फिर आप इसी के अंदर में ऐसा बना सकते हो कि ए का थोड़ा सा पोर्शन जो है वो बी नहीं होगा। दोनों सेम ही चीज है। अब only a few A are B बोला, इसीलिए आप ये बी को इसके अंदर ही बनाओ, ऐसा बनाओ तो ज्यादा अच्छा रहेगा। उस वाले को मैं इरेज कर देता हूं, तो इसको अलग से बना देता हूं मैं। अब देखो only a few A are B, पूरे ए में से थोड़ा सा ए जो है वो बी है, पूरे ए में से थोड़ा सा ए जो है वो बी है।
पूरा का पूरा बी ए के अंदर ये देखो जा सकता है, पर पूरा ए जो है वो बी के अंदर नहीं जा सकता। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि ए का थोड़ा सा पोर्शन जो था वो बी कभी भी नहीं होगा। तो ये पॉसिबल डायग्राम्स होते हैं। अगर आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई तो आपको कभी भी ओनली अ फ्यू में गलती नहीं होगी, आप कभी भी टेंशन में नहीं आओगे, दिक्कत में नहीं आओगे, बहुत आसानी से आपसे क्वेश्चंस बन जाएंगे और सही बनेंगे, गलती कभी नहीं होगी। तो ये कुछ बेसिक चीजें, इसके अलावा और भी चीजें होती है, वो सब चीजें हम आगे क्वेश्चन के हिसाब से देखते जाएंगे। ये मेन बेसिक चीजें हैं। ओनली अ फ्यू वाला, ओनली वाला भी बता देता हूं एक, only A R B, only A R B. तो इसको ड्रॉ करने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, इसको ड्रॉ करने के लिए आप ओनली को काट दो, यहां पर ऑल लगा दो और उल्टा पढ़ लो, all B R A, all B R A, पूरे के पूरे जो बी हैं वो ए होंगे, ठीक है। तो बनाते ऐसा है, लेकिन चेक कैसे करते हैं, ओनली ए आर बी, मतलब सिर्फ ए ही बी होगा। ये वाला जो बी है ना, ये ए के अंदर ही रहेगा, ये और किसी के अंदर नहीं जा सकता, कोई दूसरा भी इसके अंदर नहीं आ सकता, ठीक है। ये बात को याद रखिएगा। चलिए अब क्वेश्चन बनाते हैं। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, all open are shut, all open, पूरे के पूरे जो ओपन है वो शट है। Some open are not locked, some open, थोड़े से ओपन जो है, ये देखो, ये ओपन का थोड़ा सा पोर्शन, ये लॉक्ड नहीं है। तो अब काफी लोगों को ये भी डाउट होगा, सर सम नॉट वाला कैसे बनाते हैं, तो ऐसे बनाते हैं। सम ओपन, ये देखो ओपन का इतना पोर्शन था, उसमें से थोड़ा सा पोर्शन जो है वो लॉक्ड नहीं है, तो इसलिए क्रॉस कर दिया हमने, ठीक है। अब इसको पढ़ते हैं, some locked can be shut, क्या थोड़े से लॉक जो है वो शट हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। कैसे? इसका एक बहुत बढ़िया एग्जांपल दिया था मैंने कुछ दिन पहले क्लास में, वही वाला एग्जांपल दूंगा। भाई आपको क्या बोला गया है, ये लॉक जो है वो कहां नहीं जा सकता, कहां नहीं जा सकता, इसके घर नहीं जा सकता, ये जो क्रॉस दिख रहा है यहां नहीं जा सकता ना, इस पोर्शन पे, यहां तो जा सकता है, यहां के लिए मना किया है क्या? नहीं मना किया ना, बस ट्रू है। एग्जाम्पल की जरूरत नहीं पड़ेगी वैसे तो, अभी ऐसे ही समझ जाओगे। Some locked can be shut, क्या थोड़ा सा लॉक जो है वो शट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। गर्लफ्रेंड वाला है, देख रहे हो, याद रहता है सबको। तो लॉक जो है वो यहां बस नहीं जाएगा, यहां तो जा सकता है ना, इसलिए ट्रू। उसके बाद देखो बोल रहा है some open are not locked, some open are not locked, तो थोड़ा सा ओपन लॉक नहीं है, ये भी बिल्कुल सही बोल रहा है। तो बोथ ट्रू आपका आंसर बनेगा पहले वाले का। उम्मीद करता हूं सभी का सेम आया होगा, बोथ ट्रू चेक कर लीजिए, बोथ ट्रू आ रहा है ना, मुझे लगा मैंने कुछ गलती कर दी।
अब सेकंड वाले को देखते हैं दोस्तों। तो सेकंड वाले में क्या बोल रहा है? Some D are C, some D, थोड़े से डी जो है वो सी है, थोड़े से डी जो है वो सी है। नो एम इज सी, कोई भी एम जो है वो सी नहीं होगा, क्रॉस कर देते हैं। अब यहां पर देखो क्या बोल रहा है, ऑल सी आर डी, ये होती है simple positive statement. Simple positive statement के बारे में सुन लीजिए, समझ लीजिए। सिंपल पॉजिटिव स्टेटमेंट क्या होती है? एक ऐसी स्टेटमेंट जिसमें कहीं पर भी no, not, never, is a possibility, can be, ऐसे वर्ड्स यूज नहीं होते। मतलब ना तो कोई पॉसिबिलिटी का वर्ड होगा, ना तो कोई नेगेटिव वर्ड होगा, एकदम सिंपल सी स्टेटमेंट होगी और सिंपल पॉजिटिव होगी। पॉजिटिव मतलब उसमें कुछ भी नेगेटिव वर्ड नहीं होगा। जैसे कि यहां पर बोल रहा है ऑल सी आर डी, पूरे के पूरे सी डी हैं। अब आप देखोगे अपने डायग्राम में तो ऐसे ऐसा कभी भी आपको अगर दिखता है स्टेटमेंट सिंपल पॉजिटिव, तो डायग्राम में दिख रहा है तो ट्रू, नहीं दिख रहा है तो फॉल्स। तो यहां पर देखो क्या बोला है, ऑल सी आर डी, पूरे के पूरे सी आपको डी के अंदर दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे, मतलब गलत हो गया। अगर दिखता तो ट्रू हो जाता। अब बोला some D are not M, बोला थोड़े से डी जो है वो एम नहीं है, ये भी बिल्कुल सही बोल रहा है। कैसे सही बोल रहा है भाई? ये बोल रहा है सम डी, थोड़े से डी जो है वो एम नहीं है। भाई ये देखो, ये डी का पोर्शन दिख रहा है इतना सारा, तो इस डी के पोर्शन में ये वाला जो पोर्शन है ये तो इसके अंदर था ना, और जब ये एम नहीं है तो ये पोर्शन भी एम में नहीं आएगा। वही चीज ये बोल रहा है, थोड़ा सा डी आर नॉट एम, वो एम नहीं होगा। बिल्कुल सही, उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। थर्ड वाले को देखते हैं। Only a few, only a few copper are aluminium, तो बोल रहा है ओनली अ फ्यू, थोड़े से कॉपर जो हैं वो एल्युमिनियम है। आगे बोल रहा है some aluminium are not magnesium, some aluminium, थोड़े से एल्युमिनियम जो है वो मैग्नीशियम नहीं है। अब आपको क्या बोल रहा है, <clears throat> some copper are not magnesium, बोल रहा है थोड़ा सा कॉपर जो है वो मैग्नीशियम नहीं होगा, गलत भाई। इस कॉपर को आप इसके अंदर लेकर जा सकते हो, कैसे? आप इस कॉपर का अगर मैं डायग्राम ऐसा बना देता, इसका डायग्राम मैं अब कैसे बनाऊं, मतलब ये देखो, अगर मैं इस डायग्राम को ऐसा बना दिया होता तो थोड़ा सा कॉपर जो है वो तो मैग्नीशियम के अंदर आ जाता, मतलब ये गलत बोल रहा है, some copper are not magnesium, गलत बोल रहा है ना भाई। हम ऐसा बना सकते थे डायग्राम को, हमने नहीं बनाया वो बात अलग है, पर ऐसा बना तो सकते थे, तो ये गलत बोल रहा है। दूसरे को देखिए, all copper are aluminium is a possibility, all copper are aluminium is a possibility. क्या पूरे कॉपर जो है वो एल्युमिनियम के अंदर जा सकते हैं? ट्रू या फॉल्स, जल्दी बताओ। क्या पूरे कॉपर एल्युमिनियम के अंदर जा सकते हैं?
मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को ट्रिक बताई है दोस्तों। All copper or aluminium is a possibility, ध्यान से सुनिए। ऑल कॉपर, ये देखो कहां गया, only a few copper or aluminium, only a few में पहला वाला पूरा का पूरा दूसरे के अंदर नहीं जा सकता, पहला वाला पूरा का पूरा दूसरे के अंदर नहीं जा सकता, ये वही बोल रहा है। पूरा कॉपर एल्युमिनियम के अंदर जा सकता है क्या? कोई पॉसिबिलिटी है ऐसी? नहीं जा सकता। पूरा कॉपर कभी भी एल्युमिनियम के अंदर नहीं जा सकता, इसलिए ये गलत हो जाएगा। तो बोथ डज नॉट फॉलो आएगा, नीदर। समझ में आया भाई सभी को? ये ऑप्शन है, ये आंसर नहीं है, ठीक है, ये ऑप्शन है, तो इसको देख के ऐसा मत सोचना सर पहले का तो हमारा कुछ और आ रहा था, इसमें तो वन लिखा है, ये ऑप्शन है। चलिए चौथा और पांचवा बनाइए जल्दी से, दो मिनट का समय दे रहा हूं आप लोगों को।
चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर आ गया है आंसर कुछ लोगों का, देखते हैं भाई क्या आंसर आया है। ऑल बेड आर रूम, पूरे बेड जो है वो रूम है। नो रूम इज किचन, कोई भी रूम जो है वो किचन नहीं है। अब देखिए बोल रहा सम बेड आर किचन, थोड़े से बेड किचन आपको दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे, मतलब गलत, क्योंकि सिंपल पॉजिटिव स्टेटमेंट है। इसमें कोई भी no, not, never, is a possibility, can be, इस टाइप के वर्ड यूज नहीं है। सम बेड आर किचन, थोड़े से बेड किचन है, ऐसा बोल रहा है। दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, तो गलत हो गया भाई। Some bed are not kitchen, बोल रहा है थोड़े से बेड जो है वो किचन नहीं है, बिल्कुल सही बोल रहा है। Some bed are not kitchen, बिल्कुल सही, क्योंकि बेड जो है वो इसके अंदर है, और जब ये पूरा किचन के अंदर नहीं जा सकता तो बेड भी किचन के अंदर नहीं जा सकता। Some bed are not kitchen, बिल्कुल सही। फिफ्थ वाले को देखते हैं दोस्तों, few flat are apartment. Few flat, थोड़े से, फ्यू का कोई मतलब नहीं होता, मतलब सम ही होता है ना, तो फ्यू फ्लैट मतलब थोड़े से फ्लैट जो है वो अपार्टमेंट है। आगे बोल रहा है some flat are not floor, some flat, थोड़े से फ्लैट ऐसे हैं, आर नॉट फ्लोर, ये फ्लोर नहीं होंगे। Some floor can be apartment, थोड़े से फ्लोर जो है वो अपार्टमेंट हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं, क्योंकि ये कहा नहीं जा सकता, सिर्फ इतने पोर्शन के अंदर नहीं जा सकता, इसके अलावा इसको कहीं पर भी घुमा दो भाई, कहीं भी जा सकता है, उसकी मर्जी। सम फ्लैट आर फ्लोर, थोड़े से फ्लैट जो है वो फ्लोर दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे, तो गलत हो गया। ओनली वन आपका आंसर बनेगा, क्योंकि ये सिंपल पॉजिटिव थी, डायरेक्ट आपको देखना था, दिख रहा है तो ट्रू, नहीं दिख रहा तो false. Some flat are floor, only one इसका आंसर बनेगा, ये गलत है। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा। चलिए एक पजल और बनाइए जल्दी से, तीन से चार मिनट का समय है।
ओनली वन होगा कॉज देखो वन वाले में both conclusion one and two follow हो रहा है, ठीक है? क्यों हो रहा है मैं थोड़ा सा समझा देता हूं, इसमें डाउट आ रहा है कुछ लोगों को। देखो क्या बोल रहा है, ऑल ओपन आर शट, पूरे ओपन जो है वो शट है। Some open are not lock, थोड़े से ओपन जो है वो लॉक नहीं है। अब देखो बोल रहा है some lock can be shut, थोड़े से लॉक जो है वो शट हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। Some open are not locked, थोड़े से ओपन जो है वो लॉक्ड नहीं है। Some open are not locked. तो दोस्तों यहां पर ना जिनका भी ये कहना है कि सर अगर रीस्टेटमेंट होती है तो फॉल्स हो जाती है, ऐसा नहीं होता है। ऐसा कभी भी मैंने नहीं बताया कि रीस्टेटमेंट आ जाएगी, तो मैंने तो नहीं बताया भाई, मैं कम से कम इतना बोल सकता हूं, मैंने कभी नहीं बताया ऐसा, क्योंकि ऐसा नहीं होता। ऐसा जरूरी नहीं कि ऐसा हर बार होगा, वो कभी कभार ऐसे केसेस होते हैं कि रीस्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाती है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। अब जैसे यहां पर आप देखोगे some open are not locked, तो ये क्या होगा दोस्तों, some open are not locked, आपको दिख रहा है ये वाला ओपन जो है वो लॉक नहीं है, तो ये गलत हो गया, सॉरी ट्रू हो गया, इसीलिए दोनों फॉलो आएगा इसमें। हाँ हो सकता है दूसरे सर ने किसी ने बताया हो, मैं भी हो सकता है, मैंने नहीं बताया ऐसा, क्योंकि ऐसा हर बार नहीं होता, होता भी है ऐसा, बट क्या है ये सब देखो, ये सब चीजें ना शॉर्टकट वगैरह के चक्कर में मत पड़ा करो कि रीस्टेटमेंट है तो डायरेक्ट उसको फॉल्स मार्क कर दो। ये सब शॉर्टकट क्यों मारते हो यार, आप चेक करके देखो ना, आपको बोल रहा है यहां पर some open are not locked, थोड़े से ओपन जो है वो लॉक नहीं है, आपको दिख रहा है यहां पर, ये देखो ये वाला ओपन जो है वो लॉक नहीं है, मतलब बिल्कुल सही बोल रहा है भाई, जो भी बोल रहा है बिल्कुल सही बोल रहा है, गलत तो बोल नहीं रहा, तो गलत कैसे हो सकता है। रीस्टेटमेंट फॉल्स हो जाती है, क्यों फॉल्स हो जाएगी भाई, अगर वो चीज सही नहीं है, वो चीज आपको सही बोल रहा है, some open are not lock, वो भी बोल रहा है हाँ भाई ये जो है ओपन वो लॉक नहीं, तो सही बोल रहा है तो सही को गलत कैसे बोल दोगे आप? अगर कोई चीज मैं सही बोल रहा हूं तो आप मुझे गलत कैसे बोल दोगे, नहीं बोल सकते ना। तो वैसी ही चीज होती है, हर जगह फॉलो नहीं होता है ये, कुछ कुछ जगहों पर इसका आ, क्या बोल सकते हो आप, एक्सेप्शंस होते हैं, जिस वजह से, इसलिए मैं बोलता हूँ शॉर्टकट के पीछे मत भागो, पूरा बना लो, क्या फर्क पड़ता है यार, बीस सेकंड एक्स्ट्रा लग जाएंगे, एक नंबर कम आएगा और क्या फर्क पड़ता है, एक बार पेपर नहीं क्लियर होगा कोई बात नहीं, दूसरी बार हो जाएगा। तो इसमें बोथ फॉलो ही बनेगा, ठीक है। चलिए इसको बनाइए जल्दी से, तीन से चार मिनट का समय है।
चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। काफी लोगों ने सॉल्व कर लिया है। There are seven boxes namely E F G H I J and K placed one above other but not in the same order. All the boxes are arranged from top to bottom. तो सात बॉक्सेस है। More than three boxes are placed between box J and I. J और आई के बीच में मोर देन थ्री यानी कि प्लस थ्री बॉक्सेस हैं। J does not place immediate above of K. J जो है वो के के जस्ट ऊपर नहीं होगा। Box H is placed three places above of G. H जो है वो तीन प्लेसेस अबव है जी से, मतलब बीच में दो का गैप आएगा। Three boxes placed between K and I, तीन बॉक्सेस हैं के और आई के बीच में। Two boxes placed between J and F, J और एफ के बीच में दो बॉक्सेस हैं। F placed above of H, F जो है वो एच के ऊपर है बट नॉट इमीडिएट बिलो। अच्छा, F placed below of H but not immediate below, H के नीचे है एफ पर इमीडिएट नहीं, मतलब यहां पर नहीं होगा। तो ये कंडीशन हो गई दोस्तों। अब देखो कंडीशन क्या होती है ना, जब लिखते रहते हैं ना तब दिमाग आपका प्रोसेस करते रहना चाहिए। दिमाग में ये एक चीज चलती रहनी चाहिए कि भाई कहां पर क्या होगा, क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है। जैसे कि ये कंडीशन को अगर मैं पढ़ूं तो मैं अगर मिनिमम पॉसिबिलिटी लगाता हूं जे और आई के बीच में तीन से ज्यादा यानी चार लेने की, तो जे से आई के बीच में जब मैं चार लूंगा तो डेफिनेटली मैं ये बोल सकता हूं कि जे ऊपर नहीं होगा, आई ही ऊपर होगा। अगर मैं बीच में चार ले रहा हूं तो आई ही ऊपर होगा, हंड्रेड परसेंट चेक करके देख लेना, नीचे नहीं हो सकता। अब आई से चार छोड़कर मैं जे लूंगा तो एक दो तीन चार छोड़कर ये हो गया जे। आई से आपको पता है तीन छोड़कर के होना चाहिए था, तो आई से तीन छोड़कर ये हो गया के। जे से दो छोड़कर एफ होना चाहिए था, तो जे से दो छोड़कर हो गया एफ। एच से दो छोड़कर जी होना चाहिए था, तो एच से दो छोड़कर ये हो गया जी।
ठीक है, और क्या बचा? ये तो आठ हो गया यार, एक मिनट, कुछ गलत कर दिया मैंने। एच से जी, हाँ ये गलत हो रही है कंडीशन, ये कंडीशन गलत हो रही है क्योंकि यहाँ पर देखो तीन तीन छः सात बॉक्सेस दिख रहे हैं, लेकिन एच और जी आप नहीं रख पाओगे। जी से दो छोड़कर एच नहीं हो पाएगा, जी से एच से दो छोड़कर जी नहीं हो पाएगा, कंडीशन गलत हो रही है। ठीक है, तो अगर ये कंडीशन गलत हो रही है तो फिर क्या करेंगे हम? मैंने क्या क्या रखा था यार, आई दो छोड़कर तीन चार छोड़कर जे रखा था, रुको मुझे शुरू से करने दो। आई से चार छोड़कर जे, फिर जे से तीन छोड़कर के, के और आई, जे से दो छोड़कर एफ, कुछ तो गड़बड़ है दया। अगर पांच हम लेते हैं तब जे टॉप पे जा सकता है, जे से दो छोड़कर एफ यहां पर आ जाएगा, आई से तीन छोड़कर के यहां पर आ जाएगा, एच के नीचे एफ होना चाहिए। ये भी गलत हो रहा है यार, क्या तो सोचा था यार, पूरा सब दिमाग में वो हो गया लोचा, गड़बड़ हो गया पूरा। ये एक दो तीन चार छोड़कर आई, आई से तीन छोड़कर के हो नहीं पाएगा, एक डॉट और बनाते हैं, आई एक दो तीन छोड़कर के, जे से दो छोड़कर एफ, एच से दो छोड़कर, हाँ ये हो गया। ये क्या बचा यार लास्ट में, ई बचा है, ये सही है आपका। देखो मैंने क्या बताया था शुरुआत में, जब हम ये कंडीशन पढ़ रहे थे ना, तो पढ़ते साथ हमको एक चीज समझ में आनी, आनी चाहिए कि भाई अगर बीच में आप मिनिमम पॉसिबिलिटी लगाते हो तीन की, प्लस तीन मतलब क्या होता है भाई, तीन से ज्यादा, तीन से ज्यादा मतलब चार। अगर आप चार लेते हो ना तो जे ऊपर नहीं होगा, क्योंकि जे ऊपर लोगे एक दो तीन चार जब रखोगे तो आई से तीन छोड़कर के जो होगा ना वो के जे से इमीडिएट नीचे आ जाएगा, जो कि मना किया गया, ये देखो, इसलिए ये चीज नहीं होगी, मैंने बोला था। ठीक है, अगर आप मिनिमम पॉसिबिलिटी लगा रहे हो, आप बीच में चार की जगह पांच ले लो, हो जाएगा सॉल्व। ये पांच ले लिए, अब यहां पर देखो अब ये सॉल्व हो जाएगा। जे और आई के बीच में पांच ले लिए, आई से तीन छोड़कर के, तो आई से तीन छोड़कर ये हो गया के, जे से दो छोड़कर एफ लेना है, जे से दो छोड़कर ये हो गया एफ, एच से ये देखो एच से दो छोड़कर जी है तो एच हो गया यहां पर, दो छोड़कर हो गया जी यहां पर, बचा था ई, उसको रख दो यहां पर, question solve. J H K F G E I, J H K F G E I बिल्कुल सही है।
चलिए तो कुछ सिलोजिज्म और बनाते हैं दोस्तों। आज ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं ले पाऊंगा, मेरी तबीयत खराब है वैसे ही। ले लिया क्लास, यही बहुत बड़ी बात है। थोड़ी देर और फिर बस ख़त्म करेंगे।
<clears throat> चलिए, तो काफी लोगों का आंसर आ रहा है। देखिए क्या बोल रहा है, some apple are not banana, some apple, थोड़े से एप्पल जो हैं, सम एप्पल, थोड़े से एप्पल जो हैं वो बनाना नहीं है। आगे बोला ऑल बनाना आर गुआवा, पूरे के पूरे जो बनाना है ये गुआवा है। Only a few pineapple are guava, थोड़े से पाइनएप्पल जो है सिर्फ वही गुआवा होंगे। अब बोला some apple are not guava, थोड़े से एप्पल जो है वो गुआवा नहीं है, गलत। थोड़े से एप्पल जो है वो गुआवा नहीं होंगे ऐसा बोल रहा है आपको, गलत, क्योंकि इधर वाला एप्पल जो है वो गुआवा हो सकता है। एटलीस्ट का कोई मतलब नहीं होता। सम पाइनएप्पल आर बनाना, थोड़े से पाइनएप्पल बनाना दिख रहे हैं कि आपको? नहीं दिख रहे, मतलब बोथ रॉन्ग, नीदर होगा आपका आंसर इसका। ऑल क्रिकेट आर फुटबॉल, पूरे के पूरे क्रिकेट जो है वो फुटबॉल है। नो फुटबॉल इज गोल्फ, कोई भी फुटबॉल जो है वो गोल्फ नहीं है। सम गोल्फ आर बैडमिंटन, थोड़े से गोल्फ जो है वो बैडमिंटन है। अब बोला some badminton are not football, थोड़े से बैडमिंटन जो कि गो, इसके गोल्फ के अंदर आए हुए हैं वो फुटबॉल नहीं होंगे, बिल्कुल सही बोल रहा है। नो गोल्फ इज क्रिकेट, कोई भी गोल्फ जो है वो क्रिकेट नहीं है, ये भी बिल्कुल सही बोल रहा है क्योंकि गोल्फ इस पूरे सर्कल के अंदर नहीं जा सकता, ठीक है। यार फर्स्ट ट्रू है, कौन सा वाला ट्रू है बोल रहे हो बाबू फकीरा, कैसे कर दे रहे हो भाई? पहले वाले में कैसे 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 कैसे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुको, इसमें पहला वाला ट्रू है बोल रहे हैं ना कुछ लोग, पहला वाला ट्रू दूसरा फॉल्स ऐसा बोल रहे हो ना। अभी रुकना, मैं इसको फिर से बनाता हूँ डायग्राम को, फिर आप चेक करना। मैं डायग्राम फिर से बनाऊंगा फिर चेक करना। Some apple are not banana, थोड़े से एप्पल बनाना नहीं है, ठीक है। ऑल बनाना आर गुआवा, पूरे बनाना गुआवा है, ये लो पूरे बनाना गुआवा है। अब चेक करो, अब देखो some apple are not guava, भाई हमको तो पूरा एप्पल गुआवा के अंदर दिख रहा है। Some apple are not guava कैसे ट्रू हो जाएगा, गलत होगा ना। बाबू फकीरा कैसे कर दे रहे हो आप? डायग्राम को चेक करो ना भाई, डायग्राम में क्या बोला है, ऑल बनाना आर गुआवा, मैंने ऐसा बनाया है, आप ऐसा भी तो बना सकते थे ना भाई इसको।
समझ में आया कि नहीं? गलती हो गई, गलती नहीं होनी चाहिए ना एग्जाम में, ऐसी छोटी छोटी गलती करोगे तो कैसे चलेगा फिर। चलिए उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। और बनाना है बस यार, मेरे मेरे से नहीं हो पाएगा, आप लोग बना लीजिए इसको। बोलने में बड़ी तकलीफ हो रही है जैसे तैसे रोक रोक के। <coughs> शाम की क्लास भी शायद ही हो, कंफर्म मैं नहीं बोल सकता, अगर ठीक लगेगा तो ही मैं क्लास लूंगा, वरना मैं नहीं लूंगा, ठीक है। अब ये क्लास तो ऑलरेडी कल की क्लास थी, कल भी नहीं हुई थी तो इसलिए रीशेड्यूल किया था, फिर आज फिर रीशेड्यूल करता अच्छा नहीं रहता, तो इसीलिए मैंने सोचा चलो ले लेते हैं थोड़ी देर जितना हो सके, ख़त्म करते हैं। फिर आप लोग इसको बना लीजिए, ये दोनों क्वेश्चन को फिर ख़त्म करेंगे। दोस्तों अगर आप में से कोई भी Unacademy प्लस का Subscription लेना चाहता है, अगर बेसिक से मेरे कोर्सेज देखना चाहते हो, reasoning और क्वांट सीखना चाहते हो बेसिक से, तो AL10 कोड इस्तेमाल कर लीजिए और Unacademy प्लस या आइकॉनिक का Subscription ले लीजिए।